इस तरीके से मेरा नामांकन खारिज करने की साजी सरची जा रही है। एक नोटीस मुझे तीन बजे दिया जाता है कि आप इस पर जवाब दीजिए। जैसे ही हमारे तमाम वकील साथी मिलकर नोटीस का जवाब देते हैं, तो देखिए यहां के डियम अपने कानून को बदल देते हैं। ठीक 6 बज के 15 मिट पे हमें दूसरा नोटीस दिया जाता है कि नहीं आप चुनाव आयोग दिल्ली जाइए और 11 बजे तक आप हमें चुनाव आयोग से लिखवा के दिजिए कि मैं चुनाव लड़ सकता हूने। पोदीजी के चम्चे सरे आम फलाइट लेके और यहां पर पहुंचते हैं और अधिक रिटन अधिकारी को पर दवाव मनाते हैं कि तेजबादुर का ना मंग कर किसी हालत में खारीज किया जाए। रिटन अधिकारी मजबूर हो रहा है कि देश वाशियों से अपील है कि आज अगर दी अपनी आवाज नहीं उठाई तो यह लोगतंतर की हत्या है तुम्हें गुलाम बनाया जाएगा। आज यह आप मौका है कि पूरा देशाथ सड़कों पर आईए और मेरा समर्थन कीजिए क्योंकि यह सच और जूट की लड़ाई है। सिरफ और सिरफ यह साजी सरची जा रही है इसलिए देश वासियों से माद पहली बारी अनुरोद कर रहा हूँ जो मेरे करानती गारी भाई सुन रहे हैं कहीं भी है आप इंदुस्तान के किसी भी कोने में हैं ट्विटर पे हैं फर्स लोग वट्सोप फर्स उसके उपर समय मिला हुआ हमारे वकिलों की टीम सब लगी वे लेकिन आपका सहयोग सबसे जरूरी है क्योंकि जब इनको लगा कि तेज बहादूर ट्वीटर पे टोप 10 में जा रहा है इनकी पूरी टीम जो एक खिलाप लगी यहां पर योगी और मोदी रात को दो बजे सारे अधिकार करें जहें विश्वा सशर्वहारा का यदि तुमने खोया तो आसन्न मौत की गहन गोसगड़ जाएगी इसी बरास में यदि बाध माधने से पहले धर्ती का जल सूख गया तो धर्ती की छाती में दरार पड़ जाएगी आने वाली पीडिया तुमको कभी नमाप करेगी देश्वास्तों से जो सुन रहे हो इसको लगातार पोश्ट करें मैं देश्वास्तों से सवाल करना चाहता हूं कि अगर जवान अगर जवान मीडिया में जाता है तो कानून का उलंगन हम किसके पास जाएं अगर शमवैधानिक तरीके से आज हम अपनी बात शंसत के माध् के से एज भादूर की बात जेस के साथ लाखों जवानों के शाथ हम रख रहे हैं तो हमें रोका जा रहा है सवाल क्या खाना खराब है एक रोटी की सिकायत करना क्या बहुत बड़ी सजा है सजाबता मुझरी में मैं पूछता हूं देश्वास्तों से पूछें अपने करना चाहता हूं कि आप जहां हो हर जगा उतरे शांती पुर्वक्त पिरोद करें बिल्कुल जो वाट्सप पे हैं फेस्पूर सोसल मेडिया आज हमें ट्रैक किया जा रहा है हमें न्यूट चोनलों में दिखाया नहीं जा रहा है हमारी बातों को दबाया ज़रा है जा रही है सोसल मेडिया के माध्यम से हर देश का नोजवान चात मजदूर डली जो भी राष्ट को प्रेम करता है इसको बात रखे कि क्या तेजबादू सजाबता मुझ्रिम है कहा जा रहा है कि सजाबता मुझ्रिम है और रोका जा रहा है हमें हम आज शड़कों पे उतर हैं आज हम कचरिया घ्राव करेंगे हमें फ्रांसी दो हमें लटकाओ हम कहां जाएंगे क्या हम देश ठोड़ दे क्या हमारा ये देश नहीं है मैं पूछना तो मैंने एक तीसान पंकज मिस्रा अत्येज बहादी रिपान पठान सुजाय मंदल जलीन इस सब क्या थे आप ए अब अपील करता हूँ कि अब जहां कहीं भी हो इसका बिरोध करें बिरोध करें बिरोध करें क्या तेज भादु साहजा आपता मुझरिम है जैहिंद देश वासुग अब हम निकल रहे हैं अपने मिशन के तरह मेरे सभी देश के प्यारे मित्रों आप लोग वीडियो को से खत्रे में हैं क्योंकि सेंट्रल गवर्मेंट ने उनको खत्रे की घटना स्विचना हो चुकी है कि इस जवान से हमें जो है कहीं बीजेई रच न रुक जाए तो मैं आप लोग उसे पूछना चाहता हूँ कि चुनाव आयोग जिस तरह से हम जवानों की आवाज को दबार हैं क्या ये सही है क्या कमी थी सिर्फ तो हमने तो सिकायत किया था कि दाल रोटी ही खराब मिलती है वो जांच बैठा है जांच आयोग ने भी क्लियर किया कि हम जवान में किसी कत्रकार की कमी नहीं है तो फिर हम किस गुना की सजा काट रहे हैं विज्व में पहला बारितिहास में ऐसा हुआ है कि सेना से बरखास्त जवान आज राजनीतिक मंच में हाथ जोड़के जो है उर्चुनाव में लड़ रहा है नहीं तो अन्नत आप देख ल है कि आप दिन लड़ सकते हमें कोई सर्व्ष नहीं कर सकते हमगान कोई सर्कारी में ज़ूर्मेंट में आप फिर क्रें ये जो बनारस में हजारो हजार की हुजुम में जो जवान जूट रहे हैं आ रहे हैं कल से पूरे देश के तरह से जवानों में खुल बलेट लिए बुकला हट हुई है कि सर्वी विक्या करे ऐसा इस्तितिन न हो जाए कि कहीं से बिद्रो हो जैसे संका भी न हो जाए क्योंकि हमारी आवाज तेज बहादुर जी के सिर्फ एक nomination और सिर्फ एक चुनाव लणना नहीं बसल की 20 लाख जवानों की आवाज है और 20 लाख जवानों की आवाज के तेज बहादुर जी के माध्यम से हम जवान जो है पेड करना चाहता हूं कि जब जब जो है नकसली मावश्ट भी चुनाव लड़ सकते हैं कोई गुंडे क्रिमिनल लड़ सकते हैं और तो हम जैसे बरखास्त जवान ही कौन से क्या गुना किया है कि हम चुनाव नहीं लड़ सकते ऐसे अगभी चरधारा आएंगी तो हम फिर सवाल पुछे चुनाव आयोग से ट्विट कर यूटूब से जिस तरह से आपका फ़र्ज बनता है कि अखिर किस तरह से तेज बादुर जी का नमांकर रोका जा रहा है मित्रो अब रूखने का समय नहीं है ना सोचने का समय है लागतार बढ़ते जाए आगे बढ़ते सरफरोशी की तवन्ना अभी हमारे दिल में है देखना है जोर कितना बादुवे कातिल में है कातिल में है कातिल तुम कातिल हो तुम कातिल हो बनार्ज की धरती से हम कह रहे हैं अगर हिम्मत है तो आओ आमने शामने चुनाव में आओ हम दिखा देंगे तुमारी और कात बत देश के अंदर से जो एक जनसाइलाब उमर के आ रहा है, मेरे पास हजारों लोगों का सरात से ही फोना रहे हैं कि बनारस की धर्ती पर हम लोग पहुँच रहे हैं। वास्तविक में लग रहा है कि देश के अंदर एक बड़ी क्रांती हो सकती है। जय हिंद, जय भारत, जय जवान, जय किशान।